जय हिंद दोस्तों। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए यहाँ पर लूसेंट जीके का पार्ट वन लेकर आए, जिसके अंदर आपको टॉप फिफ्टी एमसीक्यू यहाँ पर प्रोवाइड करा रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर लगाइए। अगर आप लोग तैयारी करें RRB, NTPC, group D, SSC, bank PO या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करें तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक जरूर लगाइए। और प्रत्येक क्वेश्चन का आंसर देने के लिए आपको पाँच सेकंड का समय मिलेगा, उसके दौरान आपको आंसर देना होगा कमेंट बॉक्स में। दोस्तों अगर आप लोग यहाँ पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ में नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को डेली लगाइए और अपने एग्जाम की तैयारी को आगे बढ़ाइएगा। तो दोस्तों अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से जल्दी वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी दोस्तों को शेयर, शेयर करेंगे आप लोग फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर। और दोस्तों इस वीडियो का फीडबैक अपने कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए ताकि हम आप, आप लोगों को और अच्छे तरीके से वीडियो यहाँ पर प्रोवाइड करा सकें। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए फ्रेंड्स आज का पहला क्वेश्चन देखिए, अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी कहाँ है? आप लोग बताएंगे जल्दी से फटाफट कमेंट करिए राइट आंसर। अंडमान निकोबार द्वीप समूह की राजधानी कौन सी है? चलिए देखिए Port Blair, option B Port Blair आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, शहर का प्रथम नागरिक कौन होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, शहर का प्रथम नागरिक कौन होता है? सही आंसर क्या होगा? चलिए देखिए कौन होता है, मेयर होता है फ्रेंड्स, याद रखिए ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। शहर का प्रथम नागरिक कौन होता है? मेयर होता है। वैसे ही फ्रेंड्स देखिएगा देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? आपको पता होना चाहिए, देश का प्रथम नागरिक कौन होता है? देश का राष्ट्रपति होता है। ठीक है, देश का जो राष्ट्रपति होता है वही देश का प्रथम नागरिक होता है। वैसे ही शहर का प्रथम नागरिक जो होता है वो मेयर होता है। ठीक है, अगर हम बात करें स्टेट की तो फ्रेंड्स जैसे कि राज्य का प्रथम नागरिक होता है कौन? राज्य का राज्यपाल होता है। ठीक है, जिस राज्य में जो राज्यपाल नियुक्त किया जाता है वही उस राज्य का प्रथम नागरिक माना जाता है। शहर का नागरिक होगा मेयर। ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अर्धचालक का उदाहरण है, आप लोग बताइएगा फटाफट अर्धचालक का उदाहरण कौन सा है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अर्धचालक का उदाहरण कौन सा होता है? चलिए देखिए सही आंसर होगा सिलिकॉन, ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे सिलिकॉन। नेक्स्ट देखिए, रासायनिक धातु जस्ता का संकेत क्या होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, रासायनिक धातु जस्ता का संकेत क्या होता है? क्या होता है? Z N, option A Z N आपका सही आंसर होगा यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए, पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिकतम दूरी पर कब होता है? सही आंसर क्या होगा? फटाफट कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा सभी साथी। पृथ्वी सूर्य से सबसे अधिकतम दूरी पर कब होता है? सही आंसर क्या होगा? चलिए देखिए सही आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स चार जुलाई को, ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। पृथ्वी सूर्य से अधिकतम दूरी पर चार जुलाई को होता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, शक संवत की शुरुआत किसने की थी? आप लोग बताएंगे जल्दी से। शक संवत की शुरुआत किसने की थी? किसने की थी? कनिष्क ने। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, कनिष्क ने शक संवत की शुरुआत की थी, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है, नेक्स्ट देखिए, राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज कहाँ स्थित है? फटाफट कमेंट करेंगे सभी साथी। राष्ट्रीय स्टॉक एक्सचेंज कहाँ स्थित है? कहाँ पर है? मुंबई में। ऑप्शन ए मुंबई आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? फ्रेंड्स बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आप सभी का। वीडियो को लाइक करने वालों का सभी का धन्यवाद, जिन्होंने वीडियो को लाइक किया है, अपने दोस्तों के साथ शेयर किया है, सभी का धन्यवाद। देखिए वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सी गैस पाई जाती है? सही आंसर होगा नाइट्रोजन। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। अगला क्वेश्चन देखिए, शारदा चिटफंड घोटाला किस राज्य से संबंधित है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। शारदा चिटफंड घोटाला किस राज्य से संबंधित है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे पश्चिम बंगाल से। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, पश्चिम बंगाल से संबंधित है शारदा चिटफंड घोटाला। नेक्स्ट देखिए, आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? फ्रेंड्स बताइएगा, आत्महत्या की थैली किसको कहा जाता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सभी का आंसर आना चाहिए। किसको कहा जाता है? लाइसोसोम को कहा जाता है, याद रखिए। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, आत्महत्या की थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, मनुष्य का रक्तचाप सामान्यतः कितना होता है? फटाफट कमेंट करिएगा, मनुष्य का रक्तचाप सामान्यतः कितना होता है? कितना होता है? चलिए देखिए सही आंसर होगा ऑप्शन बी एक सौ बीस बाई अस्सी, ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, मार्स गैस के रूप में किसे जाना जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, मार्स गैस के रूप में किसको जाना जाता है? किसको जाना जाता है? मीथेन गैस को। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, मीथेन गैस का दूसरा नाम क्या है? मार्स गैस है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखिए, स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, स्थानीय स्वशासन का जनक किसे कहा जाता है? किसको कहा जाता है? लॉर्ड रिपन को। ऑप्शन ए लॉर्ड रिपन यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, चावल को बार बार धोने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, चावल को बार बार धोने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? विटामिन बी सिक्स नष्ट होता है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, विटामिन बी सिक्स। नेक्स्ट देखिए, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा और जो नए बच्चे हैं चैनल को सभी सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। देखिएगा अगला क्वेश्चन, कौन सा अनुच्छेद ग्राम पंचायतों से संबंधित है? सही आंसर क्या होगा? अनुच्छेद चालीस, आर्टिकल फोर्टी ग्राम पंचायतों से संबंधित है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, क्यूप्राइट किसका प्रमुख अयस्क है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, क्यूप्राइट किसका प्रमुख अयस्क है? देखिएगा तांबा का। ऑप्शन ए तांबा आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, गुलिवर ट्रेवल्स किसकी रचना है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट करिएगा। गुलिवर ट्रेवल्स किसकी रचना है? किसकी है? जोनाथन स्विफ्ट की। ऑप्शन सी जोनाथन स्विफ्ट आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, एसएमएस का विस्तृत रूप क्या है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, फुल फॉर्म ऑफ एसएमएस, फटाफट कमेंट करिएगा। सही आंसर हो जाएगा short messaging service. Option A short messaging service आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट है विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आप बताएंगे जल्दी से, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में फ्रेंड्स। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, वाशिंगटन डीसी राइट आंसर। और डीसी की फुल फॉर्म होती है फ्रेंड्स डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया। याद रखिएगा, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है डीसी की फुल फॉर्म क्या होती है, तो फ्रेंड्स क्या होती है? डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया इसकी फुल फॉर्म होती है डीसी की, ठीक है। और विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी के अंदर है। नेक्स्ट देखिए, औषधि का जनक किसे कहा जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, औषधि का जनक किसे कहा जाता है? सही आंसर होगा अरस्तु। ऑप्शन ए अरस्तु आपका सही आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, रक्त का पीएच मान कितना होता है? फटाफट कमेंट करिएगा सही आंसर। ब्लड जो होता है हमारा उसका पीएच मान कितना होता है? कितना होता है? 7.4 होता है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा 7.4। नेक्स्ट देखिए, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? और सभी साथी फटाफट वीडियो को लाइक करेंगे, अपने अपने दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। देखिएगा प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? दूरी का। ऑप्शन सी दूरी, डिस्टेंस आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, वायुमंडलीय दाब किस यंत्र से मापा जाता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, वायुमंडलीय दाब किस यंत्र से मापा जाता है? सही आंसर होगा बैरोमीटर से। ऑप्शन ए बैरोमीटर यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, कपास किससे प्राप्त होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कपास किससे प्राप्त होता है? सही आंसर होगा बीज। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा, बीज यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, संवैधानिक उपचार के अधिकारों की व्याख्या किसके द्वारा संविधान की हृदय एवं आत्मा के रूप में की गई थी? किसने की थी? फटाफट कमेंट करिएगा। सही आंसर होगा आप देखिए भीमराव अंबेडकर। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। संवैधानिक उपचार के अधिकारों की व्याख्या भीमराव अंबेडकर के द्वारा संविधान की हृदय आत्मा के रूप में की गई थी, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, भारत के परिदृश्य में सबसे आखिर में उभरने वाला धर्म कौन सा है? आप लोग बताएंगे जल्दी से। भारत के परिदृश्य में सबसे आखिर में उभरने वाला धर्म कौन सा है? सही आंसर हो जाएगा सिख धर्म। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, सिख धर्म यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, इंसुलिन किसके द्वारा स्रावित होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, इंसुलिन किसके द्वारा स्रावित होता है? सही आंसर हो जाएगा अग्नाशय के द्वारा। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। याद रखिए इंसुलिन अग्नाशय से स्रावित होता है। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, बॉक्साइट किसका प्रमुख अयस्क होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, बॉक्साइट किसका प्रमुख अयस्क है? किसका है? एल्यूमिनियम का। फ्रेंड्स याद रखिएगा ऑप्शन सी एल्यूमिनियम यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, गीता रहस्य के लेखक कौन है? आप लोग बताएंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट करिए। गीता रहस्य के लेखक कौन है? बाल गंगाधर तिलक। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, बाल गंगाधर तिलक है गीता रहस्य के लेखक। अगला क्वेश्चन है, काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? काजू का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, कौन सा है? केरल। ऑप्शन बी केरल यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, त्रिपिटक प्रसिद्ध पुस्तक है किस धर्म की? आप लोग बताएंगे जल्दी से, त्रिपिटक पुस्तक जो है वो किस धर्म की प्रसिद्ध पुस्तक है? सही आंसर क्या होगा देखिएगा, बौद्धों की प्रसिद्ध पुस्तक है त्रिपिटक, याद रखिएगा ऑप्शन ए बौद्ध आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, भारत का सबसे बड़ा बाघ आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, भारत का सबसे बड़ा बाघ आरक्षित क्षेत्र कौन सा है? Jim Corbett. Option A Jim Corbett यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, अनुवांशिकता के क्रम को आनुवांशिकी किसने कहा था? और फटाफट वीडियो को लाइक करिए फ्रेंड्स, सभी साथियों का आंसर आना चाहिए कमेंट बॉक्स में। अनुवांशिकता के क्रम को अनुवांशिकी किसने कहा था? किसने? डब्ल्यू वाटसन ने कहा था फ्रेंड्स। ऑप्शन सी आपका सही आंसर होगा, डब्ल्यू वाटसन। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है, भारत में सर्वाधिक कॉफी उत्पादक राज्य कौन सा है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, भारत में सर्वाधिक कॉफी उत्पादक राज्य कौन सा है? सही आंसर होगा कर्नाटक। ऑप्शन ए कर्नाटक यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, यूरेनियम उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? यूरेनियम उत्पादन में अग्रणी देश कौन सा है? कनाडा है। ऑप्शन डी कनाडा यहाँ पे सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जब एक जहाज किसी नदी से सागर में प्रवेश करता है तो वह क्या होगा? तो देखिए सही आंसर क्या होगा यहाँ पे, जब एक जहाज किसी नदी से सागर में प्रवेश करता है तो फ्रेंड्स क्या होगा? चलिए देखिए सही आंसर हो जाएगा थोड़ा ऊपर उठता है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है, जब कोई जहाज जो है नदी से सागर में प्रवेश करता है तो थोड़ा ऊपर उठता है। अगला क्वेश्चन देखिए, देखिएगा, महावीर को किस जगह निर्वाण प्राप्त होता? आप लोग बताएँगे जल्दी से, महावीर को किस जगह निर्वाण प्राप्त हुआ था? फटाफट कमेंट करिएगा। सही आंसर क्या होगा? देखिए, पावापुरी में। ऑप्शन सी पावापुरी आपका सही आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन है, हमारे संविधान में समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता तथा राष्ट्र की एकता एवं अखंडता शब्द संविधान के किस संविधान संशोधन द्वारा शामिल किया गया था? आप लोग बताएँगे जल्दी से, फटाफट कमेंट करिएगा। देखिए यहाँ पे सही आंसर क्या हो जाएगा? बयालीसवां संविधान संशोधन के तहत। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। हमारे संविधान में समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता, राष्ट्र की एकता एवं अखंडता शब्द संविधान के बयालीसवें संविधान संशोधन में इसको शामिल किया गया था। ठीक है, तो ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? आप लोग बताएँगे जल्दी से, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? सही आंसर होगा 1935 में। ऑप्शन सी 1935 आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? आप लोग बताएँगे जल्दी से, फटाफट कमेंट करिएगा राइट आंसर। अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन थे? कौन थे? सर सैयद अहमद खान थे। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया फ्रेंड्स, सभी से रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करिए, शेयर करते रहिएगा अपने दोस्तों के साथ, फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम सभी जगह शेयर जरूर करेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन, तेलंगाना राज्य की राजधानी कहाँ है? तेलंगाना राज्य की राजधानी कौन सी है? सही आंसर हो जाएगा देखिएगा हैदराबाद। ऑप्शन ए हैदराबाद यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, महात्मा गांधी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह कहाँ किया था? आप लोग बताएँगे जल्दी से, कहाँ किया था? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे चंपारण में। ऑप्शन सी आपका सही होगा, याद रखिएगा, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार पूछा गया ये क्वेश्चन। महात्मा गांधी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह जो किया था वो किया था चंपारण में, याद रखिए। नेक्स्ट देखिए अगला क्वेश्चन, इंद्रधनुष में सबसे ऊपरी भाग में कौन सा रंग होता है? इंद्रधनुष में सबसे ऊपरी भाग में कौन सा होता है रंग? लाल होता है, रेड कलर होता है, याद रखिएगा फ्रेंड्स, ऊपरी भाग में इंद्रधनुष के अंदर। तो ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, लाल, राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन आ गया फ्रेंड्स, देखिएगा आज का, स्टैचू ऑफ लिबर्टी किस देश में है? आप लोग बताएँगे जल्दी से, स्टैचू ऑफ लिबर्टी किस देश में है? सही आंसर होगा अमेरिका में। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, अमेरिका। नेक्स्ट देखिए, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? देखिएगा स्वामी विवेकानंद ने। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, स्वामी विवेकानंद। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण कौन सी रेखा करती है? आप लोग बताएँगे जल्दी से। भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण किससे होता है? रेड क्लिफ रेखा से होता है friends. Option C Radcliffe आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, दांडी मार्च कहाँ से प्रारंभ हुआ था? आप लोग बताएंगे जल्दी से। दांडी मार्च कहाँ से प्रारंभ हुआ था? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे साबरमती से। ऑप्शन ए साबरमती आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, सोना का रासायनिक संकेत क्या होता है? गोल्ड जो होता है उसका रासायनिक संकेत क्या होता है? आप लोग बताएंगे जल्दी से, फटाफट कमेंट करिएगा। और जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया वो वीडियो को लाइक करेंगे, और जो नए बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे नोटिफिकेशन के लिए। देखिएगा क्वेश्चन, सोना का रासायनिक संकेत क्या होता है? एयू होता है। ऑप्शन सी एयू आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, सैन्य शासन का व्यवहार प्रथम बार भारत में किसने किया था? आप लोग बताएंगे जल्दी से। सैन्य शासन का व्यवहार प्रथम बार भारत में किसने किया था? मराठों ने। ऑप्शन सी मराठा आपका सही आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, कनिष्क का संबंध किस राजवंश से था? आप लोग बताएंगे जल्दी से। कनिष्क का संबंध किस राजवंश से था? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे कुषाण वंश। ऑप्शन सी कुषाण आपका सही आंसर होगा। फ्रेंड्स क्वेश्चन कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप आपको क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे। तो सभी साथी वीडियो को लाइक करेंगे, अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, व्हाट्सअप, टेलीग्राम जो भी आपके पास स्टडी ग्रुप है उनमें सभी जगह शेयर जरूर करेंगे वीडियो के लिंक को अपने दोस्तों के साथ। और जो नए बच्चे आए हैं पहली बार विजिट कर रहे हैं Career Point यूट्यूब चैनल को, सभी साथी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि डेली का डेली आपको क्लास मिलती रहे और आप अपने एग्जाम की यहाँ पर अच्छे से तैयारी कर सकें। दोस्तों कमेंट करके जरूर बताना आपका स्कोर क्या रहा पचास में से आज का, और आपको वीडियो कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।